वेल्कम बैक टू मैंने व्लॉग देखो गाइस तब यह थुरा सा इंकरवड लग रहा है भी सोक उठा हूँ मैं और देखते हैं क्या है याज देख रहे हो कैसा खालो रखा है एक दम्हालत खड़ा आप सर्दी से जदे परिशानी है सक् więc यहां बैठा हुगा है पतने क्या कर रहा क्या कर रहा है और क्या क्या पी रहें कश्ड ह? तो इस सर्दी की वज़ा से इतनी प्रसानी हो गई है जो जादा और कहीं भी क्या बदाओ कहीं वह उठा मैं ब्रश किया नहाया रेकवास्ट किया उसके बाद से सर पकड़ा हुआ है पता नहीं फिर दिन में खाना कहा आरेश्ट किया कुछ काम था तो देखो काम पर बैठा था काम भी हो गया बट स्टिल अभी भी कोल्ड है यह खतम हुने का नाम ही नहीं ले राज बताने कैसे इंफ्रेक्शन हो गया और इसके चलते कोल्ड के चक्कड में मैं कहीं बाहर नहीं जा रहा हुआ आप समझ रहे हो ना कहीं बाहर जाने का मतलब म भी हो ओ प्लान सब कैंसिल कहीं भी जा नहीं सकता आदमी तो क्या करूं मैं मतलब मैच इंडिया पकिस्तान का मैच तो रहा है और बारिष के विज़ा से रुका हुआ है तीन विकर तो चला गया कोली रोहित शर्मा एंड श्रिया से रतीनों आउट हो गया तो पता नहीं क् मैच तो रूका हुआ है तो उसको मैं देख रहे है। इस बारिष कbok प्ली मै चलओ होगि तो आज कंब मैच बहुत ही मतलब ड्रड़ी वाला है इंडिया पकिस्तान का मっस रहा है इंडिया में और पकिस्तान में तो पता नहीं क्या होगा तो देखते हैं मैच और कुश अब आपडेट करेंगे अभी बाबु आया इस चार्जर फिक की गया यहां पर तो एक बार यही है आज का तो फ्लान मैच देखेंगे और कहीं जाना तो है नहीं तो फिलाल बैठें घर पर क्या करें लुए इस सर्दी की वजह से इतनी परेसानी हो गई है तो बहुत ज़्यादा और कहीं भी क्या बलाव कि अब उठा मैं व्रस्ट किया नहाया रेक्वास्ट किया उसके पास सर पकड़ा हुआ है पता नहीं फिर दिन में खाना खाया रेश्ट किया कुछ काम था तो देख काम पर बैठा था काम भी हो गया बट अभी भी कोल्ड है यह खता मुने का नाम ही नहीं ले राज इस पतने कैसे इंफेक्शन हो गया और इसकी चलते कोल्ड के चक्कड में मैं कहीं बाहर नहीं जा रहा हूँ आप समझ रहे हो ना कहीं बाहर जाने का मतलब मेरा प्लान जो भी ह प्लान सब कैंसिल काई भी जा नहीं सकता आदमी तो क्या करूं मैं मतलब मैच इंडिया पाकिस्तान का मैच चल रहा है वो बारिष के विज़त से रुका हुआ है तीन विकर तो चला गया कोली रोहित शर्मा एंड श्रिया सेहर तीनों आउट हो गए तो पता नहीं क्या हुआ है तो उसको मिनी देख रहे हैं जी भारिष कितम होगी उसके बाद मैच चालू होगा तो आज का मैच बहुत ही मतलब मृब लड़ी वाला है इंडिया पाकिस्तान का मैच तो इस तुछ से क्रिटिकल रहता इंडिया में और पकिस्तान में तुनों जगा तो पता नही तो आपको अपडेट करेंगे अभी बाबु आया है इस चार्चर फिक की गया है यहां पर तो एक बार यही है आज का तो फ्लान मैच देखेंगे और कहीं जाना तो है नहीं तो फिलाल बैठें घर पर क्या करें कि माइब खाणा हो गया अब बाबो भी सो गया है तो पस आपको एक नट साथे लाइट आफ करना है मुझे तो ऐसा है कि खाना भी हो गया सब कुछ हो गया बस ऐसे बैठे थे और इंडिया पाकिस्तान का जो मैच चल रहा था वो हो गया कैंसे बारिश की वज़ा से तो वैसे मैच में बहुत मजा आने वाला था लेकिन फिर मैच में बहुत मजा था वड़ कैंसील हो गया ठीक है तो क्या कर सकते थे और एक बात है कल है संडी तो संडी का मेरे कुछ प्लाने लिख अभी इतना तभी ठीक नहीं है इसके चक्कड में क्या वदा हूं मैं यहां लाइट की कमी है कि देखते हैं लाइट ठीक करते हैं पहले एक बार यहां लाइट ठीक है तो अब मैंच दोगे कैंसिन साथ पॉइंट का डिस्टिब्यूशन हो गया दोनों टीमों को तो अब तो कोई असर रहेगा नहीं आज को यह कि था कि मैंच देखते पूरा दिन लेगिन एक ही देख पाए उसके बाद तो सेकेंड इरिंग हुआ है नहीं मतलब पकिस्तान वाले खेले ही नहीं इतनी बारिश हो लेए थी और स्टार स्पोर्ट्स ने बहुत सारे यूट्यूबर्स को बुलाये थे जिसमें बहुत सारे गय हुए है यहां से तो वह लोग भी वहां पे थे पर इंट्रेस्टिंग होता तब जब बारिश नहीं होती और मैच होता तो गैस तो दिन ही खतम हो गया और बहुत सारे लोग जो की कुछ यह मैच के सकते लगाते हैं उनका भी कुछ नहीं रहा है वह सारे अप्स आगा है आजकर मैच प्रेडिक्ट करते रहते हैं उनका भी तो गैस अब सोना है इस ब्लोग को यहीं पर एंट कर देते हैं और प्लील लाइक शेर और सब्सक्राइब थैंक्स फोर वाचिंग